हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आपका सपना है anganwadi को ज्वाइन करके 2024 के अंदर अपने गांव या ज़िले में सरकारी नौकरी पाने का, तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। इस वीडियो में हम बात करेंगे anganwadi की तरफ से आ चुकी नई बम्पर भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए तेईस हज़ार सात सौ तिरपन से ज़्यादा पदों पर वर्कर की पोस्ट के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और आवेदन करने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें, इन भर्तियों के अंदर कोई भी एग्ज़ाम आपका नहीं होना है। बिना किसी परीक्षा के केवल और केवल मेरिट के आधार पर आप सभी का सिलेक्शन किया जाएगा। That means कि केवल आपको ऑनलाइन तरीके से आवेदन करना होगा। आवेदन कैसे करेंगे इसके बारे में आगे आपको जानकारी मिलेगी। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी इन भर्तियों के लिए घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से निःशुल्क ही आवेदन कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को आखिरी तक देखना होगा ताकि आपको समझ में आ सके कि आवेदन करने का लिंक कौन सा है, नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। चूँकि अलग-अलग राज्यों का, अलग-अलग ज़िलों का अलग-अलग नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, इसीलिए देखना जरूरी है कि नोटिफिकेशन कैसे और कब डाउनलोड होने वाला है। और आवेदन आपके ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं, कौन सी जगह से आवेदन शुरू हुए हैं इसके बारे में भी आपको आगे इस वीडियो में जानकारी मिलेगी। अभी के लिए ये जान लीजिए कि अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं पास हैं तो आपके लिए मान के चलिए कि लॉटरी वाली वैकेंसी है। बिना किसी एग्जाम इंटरव्यू के केवल मेरिट के बेसिस पे बिना किसी एप्लीकेशन फीस के anganwadi वर्कर के पदों पर आपको नौकरी मिलने वाली है। 18 से 35 साल का कोई भी कैंडिडेट, चाहे वो मेल हो चाहे फीमेल हो चाहे किसी भी राज्य को हो, आवेदन कर सकता है। 30 अप्रैल तक अलग-अलग जगह की अलग-अलग वैकेंसियों के लिए अलग-अलग डेट्स हैं, इनको आपको नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके देखना होगा। आवेदन ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं। वीडियो को आखिरी तक देखें, वीडियो आपके काम के लगे तो लाइक करें और आगे आने वाली वीडियोस की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आइए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और ऑफिशियल वेबसाइट पर। दोस्तों, आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दिया गया, तो क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। पहला काम करिएगा, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करिएगा ताकि आपको आगे भी अपडेट्स मिलती रहें। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल और टेलीग्राम ग्रुप को भी ज़रूर से ज्वाइन करिएगा। देख सकते हैं डब्ल्यू सी डी यानी ministry of women and child development की तरफ से रिक्रूटमेंट है 2024 के लिए। अधिक जानकारी के लिए गूगल पे जाके टाइप करेंगे W W W dot Nokari Khabar dot com, आपको हमारी ये वेबसाइट मिल जाएगी।
इसके बाद इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। फॉर्म भरे जाने ऑलरेडी शुरू हो चुके हैं, लेकिन आपको इस बात का ध्यान रखना है चूँकि कई ज़िलों की अलग अलग भर्तियां हैं, अलग अलग नोटिफिकेशन है। जैसे मान के चलिए टोटल यहाँ पर 30 डिस्ट्रिक्ट हैं, तो 30 में से 5 के लिए आज नोटिफिकेशन आए, आज से आवेदन शुरू। अगले 10 नोटिफिकेशन कल आपको देखने को मिलेंगे, तो उनके लिए कल जो है तो कल से डेट ली जाएगी और कल से आवेदन आपकी शुरू होंगे। तो ऐसा करते करते अप्रैल 2024 तक सभी राज्यों के सभी डिस्ट्रिक्ट की वैकेंसियों के नोटिफिकेशन आ जाएंगे और आवेदन प्रोसेस भी समाप्त हो जाएंगे। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें, बिल्कुल फ्री, आप सभी इन भर्तियों के लिए निःशुल्क ही आवेदन करने वाले हैं। आपकी जो उम्र है वो 18 से 35 के बीच में ही रहेगी। टोटल वैकेंसियों की बात करें, तेईस हज़ार सात सौ तिरपन से भी ज़्यादा पदों पर इस बार आपको भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिल रहे हैं। anganwadi वर्कर के पदों पर भर्तियां हैं, इसके लिए टेन ट्वेल्थ पास वाले कैंडिडेट एलिजिबल हैं। ऑल इंडिया लेवल की जॉब है और इस बार मेल और फीमेल दोनों के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन है anganwadi के अंदर। टुडे टॉप जॉब लिस्ट की बात करें, आज की नई सरकारी नौकरियों की जानकारी यहां पर दी गई है। क्लिक here की बटन पर क्लिक करेंगे और आप सभी इन भर्तियों की जानकारी को देख पाएंगे। सैलरी की बात करते हैं, सैलरी नॉर्मल यानी ग्रामीण क्षेत्रों के अंदर आपको छियालीस हज़ार अस्सी रुपये की मिलेगी और जो अर्बन एरियाज़ हैं, जो शहरी क्षेत्र हैं, वहाँ पर आपको छप्पन हज़ार चार सौ साठ रुपये आपको सैलरी यहाँ पर देखने को मिलेगी। इसके बाद अगर हम नीचे आते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस भी आप लोग देख सकते हैं। बिना किसी एग्जाम के केवल और केवल मेरिट के बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा। कैसे आवेदन करेंगे उसकी जानकारी है। एक बार आपको मैं लाइव करके दिखा देता हूं। जैसे यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का लिंक है, क्लिक here की बटन है, आपको एक बार इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप आ जाएंगे रजिस्ट्रेशन वाले पेज पे। चूँकि बहुत सारे लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं इसीलिए थोड़ा सा वेरिफिकेशन होगा आपका, कहीं आप रोबोटिक ट्रैफिक तो नहीं है, आप ओरिजिनल बंदे हैं। जब ये सारी चीज़ें तय हो जाएंगी तो आपके सामने ये user registration dot P H P वाला पेज ओपन हो जाएगा। इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना होगा, जैसे कि हम अभी कर रहे हैं। जैसे ही ये ओपन होने लगेगा आपके पास यहाँ पर अप्लीकेंट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले तो आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आप लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन पहले आपको खुद को रजिस्टर्ड करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे पहले आपको अप्लीकेंट का नेम यानी कि खुद का नाम डालना होगा, पिता का नाम डालना होगा, कौन से डिस्ट्रिक्ट से हैं उसके बारे में यहाँ पे आपको जानकारी देनी होगी। ये देखिए, अभी ध्यान रखिएगा जिन जिन डिस्ट्रिक्ट यानी जिन जिन ज़िलों का आवेदन शुरू होगा यानी नोटिफिकेशन आ गया होगा, केवल उनका अभी यहाँ पे शो करेगा। जैसे जैसे नए नए ज़िलों का नाम आता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पे संख्या बढ़ती जाएगी। जैसे मैं यहाँ पे चित्रकूट को सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आपको फ़ोन नंबर डालना होगा, आधार नंबर डालना होगा, एक ईमेल I D add करनी होगी और यहाँ पे जो फाइव कैरेक्टर का कैप्चा इसको यहाँ पर डाल के और रजिस्टर पंजीकरण की बटन पर आपको क्लिक करना होगा। इतनी जानकारी देते ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके बाद आपको लॉगिन की बटन पे एक बार क्लिक करना है और अपना फ़ोन नंबर और कैप्चा कोड यहाँ पे जो दिया गया है उसको डाल के आप लॉगिन कर पाएंगे। लॉगिन करने के बाद आप आसानी से आवेदन कर सकते हैं। अभी के लिए हम आपको ले चलते हैं नोटिफिकेशन वाले सेक्शन पे। उसके लिए आपको डाउनलोड नोटिफिकेशन के सामने जो क्लिक here की बटन है उस पर एक बार क्लिक करनी होगी। क्लिक करेंगे, एक बार आपका वेरिफिकेशन हो चुका है तो दूसरी बार आप यहाँ पर इंटर कर जाएंगे। अभी यहाँ से नीचे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसी, यहाँ पे आगरा anganwadi vacancy हो गई, यहाँ पे फारूखाबाद anganwadi vacancy हो गई, आजमगढ़ हो गया, फिरोजाबाद हो गया, यानी कि यहाँ पे आपको गौतम बुद्ध नगर हो गया। तो यहाँ पे आपको मिलते जाएंगे। जैसे मान लीजिए मैंने चित्रकूट को सेलेक्ट किया था, आपको यहाँ पर चित्रकूट को सेलेक्ट करना है, क्लिक करना है और आपके पास एक पेज ओपन होके आएगा जिसमें चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट की जो वैकेंसियाँ हैं उसकी जानकारी यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो ऐसे ही करके आपको डाउनलोड करना होगा नोटिफिकेशन। बहुत ही ईजी प्रोसेस है। आप बैक करेंगे, आप जिस भी ज़िले की वैकेंसी को देखना चाहते हैं ऐसे स्क्रॉल कर करके आप लोग उसकी जानकारी को देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अप्लाई करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है आप कमेंट करें। इस वीडियो के लिए 200 लाइक का टारगेट है, कंप्लीट करें ताकि आपको आवेदन करने का वीडियो जल्दी से जल्द देखने को मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।